नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Vedanshi technical classes में। आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि अभी जो आईटीआई का रिजल्ट जारी किया गया था डीजीटी की ओर से, उस रिजल्ट में यदि कोई स्टूडेंट्स फेल हो गया है तो वो स्टूडेंट रेज a grievance वाला जो ऑप्शन है वो कब से अप्लाई कर सकता है। साथ ही साथ मैं ये भी बताऊंगा कि ऐसे स्टूडेंट्स जो पास हो चुके हैं उनको आईटीआई का जो सर्टिफिकेट है वो कब से मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप लोग जो है इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना, और यदि इस वीडियो पे, इस यूट्यूब चैनल पे आप लोग फर्स्ट टाइम हो, बिल्कुल नए हो, तो इस यूट्यूब चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करें ताकि आईटीआई से रिलेटेड इसी तरह की यूजफुल अपडेट्स जो है आप लोगों को मिल सके। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, ये एक रिजल्ट मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, यह है एनुअल और 2nd Year का, ठीक है। ये, अ, एडमिशन सेशन जो है 19 से 21 वाले जो सेशन का कैंडिडेट है, और इसकी जो है 2nd Year का अभी जो रिजल्ट जारी किया गया उसमें फेल इन एम्प्लॉयबिलिटी स्किल है, ठीक है। ये स्टूडेंट्स, ये जो कैंडिडेट है वो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में फेल हो चुका है। अब यहाँ पे देखिए, यदि आप लोग जो है इसमें नीचे की तरफ जाते हो इस रिजल्ट में, तो आप लोगों को यहाँ पे जो है ये मार्क्स वगैरह मिलेंगे, और यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो कि एम्प्लॉयबिलिटी जो स्किल है इसमें इसके 14 मार्क्स आए हैं, ठीक है, 14 नंबर ही जो है इसको मिल सके हैं। अब यहाँ पे देखिए स्टूडेंट्स कि आप लोग इसको और ज़्यादा नीचे इस रिजल्ट पे जाते हो तो यहाँ पे काफ़ी इम्पोर्टेंट चीज़ लिखी हुई मिल रही है हमें कि ऐसे स्टूडेंट्स जो, अ, एक तरीके से रिजल्ट को जो पास हो गए और रिजल्ट को जो है रिजल्ट को लेकर, अ, सेटिस्फाई है, संतुष्ट है, तो वो रिजल्ट को एक्सेप्ट करें, ठीक है। एक्सेप्ट करने के बाद में जो है यहाँ पे लिखा हुआ है कि 72 घंटे के बाद में वो, अ, जो, अ, मार्कशीट है वो डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे देखिए अभी जो है लेटेस्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ जो है एक यहाँ पे, अ, लिखी हुई मिल रही है कि in case you are not satisfy with the result displayed you can raise a grievance by clicking the raise a grievance. यानी कि यदि आप लोग रिजल्ट को लेकर डि-, अ, सेटिस्फाई ना हो तो आप लोग रेज a Grievance जो है, ये यहाँ पे लिखा हुआ है रेज a Grievance, इस बटन पे आप लोग जा सकते हो। यहाँ पे देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, exam related grievance option will be enabled. Enable, enabled का मतलब है कि ये एक्टिवेट हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा आफ्टर मार्च 3 2022। तो 3 मार्च 2022 से जो है ये रेज a Grievance वाला जो ऑप्शन है एग्जाम रिलेटेड, एग्जाम से रिलेटेड यदि कोई आप लोगों को इश्यू है, कोई प्रॉब्लम है, तो आप लोग 3 मार्च से जो है इसको अप्लाई कर सकते हो। Marksheet and certificate will be downloaded after March 15 दो 2022, यानी कि जो आपका मार्कशीट और सर्टिफिकेट है वो आप लोग 15 मार्च 2022 के बाद में डाउनलोड कर सकते हो, राइट। तो इस तरीके से जो है जिनको रेज ए Grievance अप्लाई करना है वो 3 मार्च के बाद में कर सकते हैं। अभी आप लोग यदि इस पर क्लिक करोगे तो वो प्रोफाइल रिलेटेड Grievance मांगेगा आपसे, ठीक है। तो अभी आप लोगों को अप्लाई नहीं करना है। 3 मार्च के बाद में यदि आप लोग फेल हो किसी सब्जेक्ट में और रिजल्ट से सेटिस्फाई नहीं हो तो आप लोग 3 मार्च के बाद में अप्लाई कर सकते हो। और ऐसे कैंडिडेट्स जो पास हो चुके हैं वो क्या करेंगे, एक्सेप्ट रिजल्ट करेंगे। जैसे ही एक्सेप्ट रिजल्ट करेंगे तो उसके बाद में जो है 15 ऑफ मार्च के बाद में, 15 मार्च के बाद में जो है उनका सर्टिफिकेट जारी हो जाएगा, उनका जो मार्कशीट है वो भी जारी हो जाएगा और उसके बाद में वो मार्कशीट और सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में जो है यही मैं महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट अपडेट जो है उन सभी ITI स्टूडेंट्स के पास पहुंचाने वाला था जिन स्टूडेंट्स का रिजल्ट जो है डीजीटी की तरफ से जस्ट अभी जारी किया गया है। तो इस वीडियो को उन सभी दोस्तों के साथ शेयर करें आप लोग जिनका रिजल्ट जो है अभी जारी हुआ है, ताकि वो भी जो है ये जो इन्फॉर्मेशन जो है उन लोगों तक भी पहुंच सके। तो ठीक है दोस्तों, इसी तरह की यूजफुल अपडेट्स रेगुलर प्राप्त करने के लिए आप लोग जुड़े रहिए हमारे इस यूट्यूब चैनल के साथ। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।